हाय, मैं हूँ Priyamvada आपके साथ। और जब से Corona महामारी फैली है, health को लेकर के अवेयरनेस बढ़ गई है। अच्छी बात है, नहीं बढ़ी होती तो दिक्कत की बात थी। और health के बारे में नॉलेज इकट्ठा करने के लिए जब हम ऑनलाइन जाते हैं तो बहुत सारी इन्फॉर्मेशन मिलती है, साथ में हमें कन्फ्यूजन भी बहुत ज़्यादा होती है। इन्हीं कन्फ्यूजन्स को दूर करने के लिए मैंने कुछ बुक्स पढ़े, कुछ जर्नल्स पढ़े और वही नॉलेज शेयर करने के लिए मैं ये वीडियो बना रही हूँ। और मेरी कोशिश रहेगी कि आप तक ऑथेंटिक इन्फॉर्मेशन पहुँचा सकूँ, कुछ ऐसी बेसिक इन्फॉर्मेशन आपको दे सकूँ जो रोज़मर्रा की लाइफ में हम इग्नोर कर रहे हैं। health को समझने से पहले उन फैक्टर्स को समझते हैं जिनकी वजह से पृथ्वी पर लाइफ पॉसिबल है। वैसे तो साइंटिस्ट मानते हैं कि सोलर सिस्टम में जो पृथ्वी की पोजीशन है उसका भी बहुत बड़ा रोल है पृथ्वी पर लाइफ को पॉसिबल बनाने में। लेकिन हम उन फैक्टर्स की बात करते हैं जो ह्यूमन इंटरैक्शन से चेंज हो रही हैं, जिनका हमारे ऊपर डायरेक्ट असर पड़ता है। सबसे पहले बात करते हैं एटमॉस्फेयर की। तो पृथ्वी पर एक ऐसा एटमॉस्फेयर अवेलेबल है जहाँ पर हम सांस ले सकते हैं। ये अपने आप में बहुत यूनिक है, किसी और ग्रह पर ये विशेषता नहीं पाई जाती है। और पृथ्वी पर भी एक निश्चित ऊंचाई तक ही सांस लेने योग्य एनवायरनमेंट अवेलेबल है। लेकिन क्या कभी आपने सोचा है ये जो प्राणवायु है जिसके बिना हम शायद पाँच से दस मिनट भी नहीं रह सकते हैं, ये जब कंटेमिनेटेड हो जाती है, पोल्यूटेड हो जाती है, तो इसका हमारी बॉडी पर क्या असर पड़ता है? अब देखिए, वैसे तो सत्तर हज़ार से ज़्यादा Research ने यह साबित कर दिया है कि AirPollution का हमारे health पर नेगेटिव असर पड़ता है। लेकिन रिसेंटली एक Research हुई जिसने ये साबित किया कि हमारे शरीर का ऐसा कोई ऑर्गन नहीं है जो AirPollution की वजह से अफेक्ट नहीं होता है। कैसे? देखिए, वैसे तो बॉडी का एक मैकेनिज्म है जिससे बॉडी जो है वो एयर को फिल्टर करती है और सांस लेने लायक वायु जो है वो हम इनहेल करते हैं और उसके बाद हम एक्सहेल कर देते हैं। लेकिन कुछ अल्ट्रा फाइन पार्टिकल्स हैं जिन्हें बॉडी का मैकेनिज्म फिल्टर नहीं कर सकता है। ये हमारी बॉडी के ऑर्गन्स में डायरेक्ट लैंड होते हैं और ये सेल्स के थ्रू, ब्लड स्ट्रीम के थ्रू पूरी बॉडी में फैल जाते हैं और फिर हमारा इम्यून सिस्टम ओवर एक्टिव हो जाता है। उसे लगता है ये कुछ फॉरेन पार्टिकल्स हैं, ये कुछ इन्वेडर्स हैं जिन्हें किल करने की ज़रूरत है, जिन्हें भगाने की ज़रूरत है। और उसके बाद इम्यून सिस्टम जो है वो बॉडी में एसिड इंक्रीज़ करेगा, एंजाइम इंक्रीज़ करेगा, तमाम तरह की बॉडी में दिक्कत शुरू हो जाती है और फिर हमारे लंग्स में प्रॉब्लम होगी, ब्रेन में प्रॉब्लम होगी, किडनी में प्रॉब्लम होगी, लिवर में प्रॉब्लम होगी और हम अनहेल्दी होते जाते हैं। वर्ल्ड health ऑर्गेनाइजेशन मानता है कि जो AirPollution है ये टोबैको के बाद सेकेंड डेडलीस्ट किलर है। सबसे ज़्यादा लोग AirPollution से मरते हैं टोबैको के बाद। पब्लिक health इमरजेंसी भी घोषित हो चुकी है AirPollution को लेकर के और आपने भी देखा होगा कि लॉकडाउन में लोग ये देख रहे थे कि एयर क्वालिटी इंडेक्स कितनी इम्प्रूव हुई है। वैसे तो ज़ीरो टू फिफ्टी अगर एयर क्वालिटी इंडेक्स है तो वो हमारे सांस लेने योग्य वायु है, लेकिन अगर आप चेक करना चाहते हैं इस समय आपके शहर की जो एयर क्वालिटी इंडेक्स है वो क्या है, तो आप ऑनलाइन जाकर के उसे चेक कर सकते हैं। दूसरा फैक्टर है वाटर। आपने देखा होगा कि जब भी पृथ्वी से बाहर जीवन की खोज की बात की जाती है तो सबसे पहले ये देखा जाता है कि वहाँ पर पानी की अवेलेबिलिटी की क्या संभावनाएं हैं। और इतना एसेंशियल पार्ट हमारे जीवन का जब कंटेमिनेटेड हो जाता है तो तमाम तमाम तरह की बीमारियां हो जाती हैं। वर्ल्ड health ऑर्गेनाइजेशन मानता है कि दुनिया के जो 80% डिजीज़ हैं वो वाटर बॉर्न होते हैं। अब बचपन में तो आपने सुना ही होगा टाइफॉइड हो गया, कॉलरा हो गया, जॉन्डिस हो गया, ये सब दूषित पानी के सेवन से होते हैं। और बारिश के पानी के साथ खेतों में से पेस्टिसाइड्स, फर्टिलाइजर्स बह करके भी पानी में जाकर के मिल जाते हैं, जो नर्वस सिस्टम को डैमेज करते हैं और कैंसर जैसी खतरनाक बीमारियां देते हैं। और अब बात करते हैं फूड की। तो देखिए, SoilPollution की वजह से जो फूड है वो भी कहीं ना कहीं हमें पोल्यूटेड ही मिल रहा है। पूछिए कैसे? आप देख रहे हैं कि प्रोडक्शन बढ़ाने के लिए ज़्यादा से ज़्यादा खेतों में फर्टिलाइज़र्स यूज़ यूज़ हो रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा पेस्टिसाइड्स यूज़ हो रहे हैं, जो कहीं ना कहीं हमारे खाने में मिल करके चले आते हैं, ऐसा वैज्ञानिक मानते हैं, मैं अपने से नहीं बोल रही हूँ। और दूसरा फैक्टर ये है कि जो पृथ्वी है, जो धरती है, जो मिट्टी है, उसका जो नेचुरल न्यूट्रिएंट है वो दिन पर दिन डिप्लीट होता जा रहा है, दिन पर दिन ख़त्म होता जा रहा है। और ये जो पेस्टिसाइड वाले फूड, सब्जियाँ हम खाते हैं तो वो हमारी बॉडी में कहीं ना कहीं डिपॉजिट होते जाती हैं और आगे जा कर के वो हमारे लिए कैंसरकारी होती हैं। अब इसका ये मतलब नहीं कि जो लोग नॉन वेजिटेरियन हैं उनको ये बीमारियां नहीं होती होंगी, क्योंकि जो नॉन वेज है यानी कि जिस पक्षी को, पशु को हम खाते हैं वो भी तो कहीं ना कहीं से प्लांट पर ही डिपेंडेंट है अपने फूड के लिए। तो जो फूड हमारी थाली में आ रहा है, Pollution उसमें भी है। और अब बात करते हैं उस फैक्टर की जो धरती पर लाइफ को पॉसिबल बनाने में बहुत बड़ा रोल प्ले करता है, वो है सनलाइट। और सनलाइट से हमें विटामिन डी मिलता है, लेकिन मिलेगा कैसे? हम खुद को एक्सपोज ही नहीं कर रहे हैं। मैं ये नहीं कह रही कि मई जून के महीने में जा कर के हमें सनलाइट में खड़े हो जाना चाहिए, लेकिन सनलाइट हमारी बॉडी को मिलनी बहुत ज़रूरी है। अब देखिए इंडिया में जहाँ पर 12 में से कम से कम 10 महीने तो हमें प्रॉपर सनलाइट मिली जाती है, उस देश में 70 से 90% लोग विटामिन डी डेफिशिएंट हैं। और Research में ये पाया गया है कि विटामिन डी की डेफिशिएंसी से कैंसर भी होता है, इन्फेक्शियस डिजीज़ होते हैं, टाइप 2 डायबिटीज़ होता है और ऑटो इम्यून डिजीज़ेस भी हो जाते हैं। ऑटो इम्यून डिजीज़ेस वो होते हैं जिसमें हमारी बॉडी का जो इम्यून सिस्टम है वो कंफ्यूज हो जाता है, उसे समझ में नहीं आता है कि जो हेल्दी सेल्स हैं उनको किल करना है या जो बैक्टीरियाज आए हैं उनको किल करना है, तो हमारी बॉडी में तमाम तरह की प्रॉब्लम्स शुरू हो जाती हैं।
तो हेल्दी रहने के लिए सबसे पहले तो ये ज़रूरी है कि जिन फैक्टर्स की वजह से लाइफ पॉसिबल है वो हमें मिले, जैसे कि शुद्ध वायु। आप चेक करते रहिए अपने शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स कि कहीं वो ख़तरनाक स्तर पे तो नहीं जा चुका है। अगर जा चुका है तो फिर ऑब्वियसली आपको मास्क लगा के जाने की ज़रूरत है और सुबह-सुबह डीप ब्रीदिंग करने की ज़रूरत है। और अपने इंडोर एनवायरनमेंट को ऐसा बनाएं कि वहाँ पर Pollution, AirPollution ज़्यादा ना हो। उसके लिए आप कुछ ऐसे प्लांट्स लगा सकते हैं जिससे AirPollution से निपटने में आपको मदद मिलेगी। और ये ध्यान दें कि आपको पीने का शुद्ध पानी मिल रहा है, और अगर नहीं मिल पा रहा है किसी वजह से तो पानी को हमेशा बॉयल करके पिएं। और ये भी कोशिश करें कि ऑर्गेनिक फूड खाएं और इनऑर्गेनिक फूड से, केमिकल पेस्टिसाइड, फर्टिलाइज़र वाले फूड से जितना हो सके दूरी बना के रखें। सुबह सुबह की हल्की धूप लें और ऐसे लें कि आपकी जो स्किन है वो सूरज की रोशनी की कांटेक्ट में आए। एक और इंपॉर्टेंट बात, अपने आप को और अपने आसपास के वातावरण को स्वच्छ रखने की कोशिश करें, साफ सफाई का पूरा ध्यान दें। तो इस पूरे वीडियो का सार ये है कि हेल्दी रहने के लिए हमें सबसे पहले उन फैक्टर्स पे ध्यान देने की ज़रूरत है जिनकी वजह से धरती पर लाइफ पॉसिबल है, जैसे एयर, वाटर, सनलाइट और फूड और हमारे आसपास का साफ स्वच्छ वातावरण। आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें, इस वीडियो को शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.